नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। कई बार जीवन में इतनी परेशानियाँ बढ़ जाती है कि हम ना तो जी सकते हैं ना मर सकते हैं। अब मर जाएँगे तो हमारे अपनों का क्या होगा और जिएँगे तो जिएँगे कैसे, क्योंकि शत्रु ही इतने ज़्यादा परेशान कर रहे होते हैं, बेवजह आपसे दुश्मनी करते हैं। कई बार तो अपने ही ऐसा करते हैं। आखिर ऐसा क्या करें कि आपके शत्रु विरोधी वो शांत हो जाएं। अब बहुत सारे दर्शक ऐसा भी कहते हैं, अगर घर में ही शत्रु हो तो क्या करें। आज इसी के लिए आज हमने ये वीडियो बनाया है। अगर आपके घर में ही शत्रु है, अगर घर के ही लोग आपसे बेवजह दुश्मनी निकाल रहे हैं, तब उनको शांत करने के लिए आज के दिन एक उपाय करें। देखिए, वैसे तो कोई भी टोटका शनिवार के दिन, अमावस्या के दिन, पूर्णिमा के दिन और साथ ही ग्रहण के दिन किया जाए तो वो एक बार में ही अमूमन काम कर जाता है। लेकिन अन्य दिनों में किया गया टोटका कम से कम आपको पाँच दिन करना होगा, कम से कम, क्योंकि शनिवार का दिन टोने टोटके के लिए ही जाना जाता है। वैसे आप अमावस्या तिथि को भी टोटका का प्रयोग कर सकते हैं। क्योंकि ये एक प्रकार का टोटका है, इसलिए जब भी कीजिएगा चुपचाप कीजिएगा। टोटका का मतलब होता है चुप रहना। और एकदम से आपको इस समय जब ये प्रक्रिया कीजिएगा, बात मत कीजिएगा किसी से, चुपचाप अपना कर लें और उसके बाद आप आराम से रहें। आप देखिएगा धीरे-धीरे जो आपके शत्रु हैं, चाहे वो आपके ऑफिस में, आपके व्यवसाय स्थल पर या आपके घर में ही क्यों ना हो, वो शांत हो जाएंगे। आपका चाहकर भी अहित नहीं कर पाएंगे। आखिर क्या करें? सबसे पहली बात तो जीवन में जब कष्ट बढ़ता है तब लगता है जैसे सब कुछ, सब कोई बेगाना हो गया है, कोई आपका अपना नहीं है। कई बार ऐसा हो जाता है। आखिर क्या करें? तो सबसे पहली बात, एक बात जान लें, आप अमावस्या या शनिवार के दिन उपाय करना है। आप क्या करेंगे, कम से कम पाँच kalimirch के दाने ले लें। kalimirch तो आपके घर में होगा ही, वैसे भी घर में kalimirch खाइए या ना खाइए पर रखिए ज़रूर। लोगों का जल्दी तांत्रिक क्रियाएं किया किराया व टोना टोटका नहीं लगता, नहीं असर करता जिस घर में kalimirch होते हैं। तो आप चार पांच दाने kalimirch ले लें। अगर आपका कोई बाहर वाला व्यक्ति है तो पूरे घर के सदस्य के सर से वारना है, और अगर घर वाला व्यक्ति है तो आपके ऊपर अगर उनकी दुश्मनी है आपसे तो आप खुद के ऊपर ये कीजिएगा। पहले ही क्लियर कर दें, नहीं तो बाद में कंफ्यूजन हो जाएगा आपको, तो फिर कहिएगा मैडम जी पता नहीं चला।
तो आपको पांच दाने kalimirch लेने हैं। अब मान लेते हैं घर में कोई आपका दुश्मन है, तो आप अपने सर से, आ, कई बार क्या होता है ना, पति पत्नी भी बहुत लड़ते हैं। अब ऐसे में पत्नियां हैं बेचारी सारा दिन काम करती हैं, कभी-कभी पत्नियां भी थोड़ी सी झगड़ालू होती हैं तो पति बेचारे थोड़े से परेशान हो जाते हैं। ऐसे में अगर कोई भी हो, कोई भी हो, कई बार सास ससुर, ननद, जेठानी, देवरानी, बहुत सारे रिश्तों से भी परेशानी होती है, तो ये उपाय आप कीजिए। क्या करेंगे, पांच kalimirch के दाने अपने बाएं हाथ में यानी लेफ्ट हैंड में लें। अब अपने सर से आपको वारना है, तो मंत्र बोलना है। मंत्र है ओम क्लिंग, ओम क्लिंग। सामने स्क्रीन पे देखें, आपको मंत्र पता चल जाएगा। अब इसी मंत्र को बोलते रहना, जितनी मर्जी उतनी बार बोलिए। अब सर से वार लीजिए, उल्टा वारिएगा एंटी क्लॉकवाइज। अब आप इसको घर से दक्षिण दिशा में फेंक दें, घर से बाहर, जैसे घर से बाहर निकल के फेंक सकते हैं आप, छत से भी फेंकिए, आप खिड़की से फेंक सकते हैं, बालकनी से फेंक सकते हैं, जहां आपको सुविधा हो चुपके से ये काम कर लें। और पीछे मुड़कर मत देखिएगा, आप अंदर आ जाइए, बाद में देखिएगा, कोई बात नहीं। अब आप बोलिएगा कि आपके दक्षिण साइड किसी का घर है, देखिए उससे फर्क नहीं पड़ता है, आप फेंक दें और इधर आ जाए। तो देखिएगा आपके जो शत्रु हैं ना वो शांत हो जाएंगे, आपको चाहकर भी आपको परेशान नहीं करेंगे। अगर एक बार में फ़ायदा ना हो तो कम से कम पांच बार लगातार कीजिएगा, यानी इस शनिवार को किया, फिर अगला शनिवार को किया, इस तरह से आप कीजिए, आपको लाभ जरूर होगा। और अगर बाहर वाले हैं तो पूरे घर के सदस्य से वार, सर से वार कर आपको बाहर फेंकना है, ध्यान रखिएगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।